भगवान का एक नाम है विश्वम विश्वा ये विश्व जो है भगवान का ही एक नाम विश्वा है मदलब स्रष्टी के कणण में जो व्याप्त हैं उनका नाम विश्व जिनके नाम को लोग सुनकर आकर्शित हो जाएं उनका नाम है क्रिश्व जो सब के हिर्दे में रमन करें उनका नाम है राम जो छीर सागर पर सयन करें उनका नाम है नारायन जो सब के भीतर कणकण में समाई है उनका नाम है विश्व जो विश्व व्यापक हैं वो विश्व कर्षतिति क्रिश्ण हा जो सब के मन को आकर्षित कर लें वो क्रिश्ण रमन्त योगी नाम यस्य सहराम हा जो योगियों के हरदय में रमन करें वो राम जो गाय चराएं इंद्रियों को वसमे करें वो गोपाल जो गिरिडाजी को ठाएं वो गिरिवर धारी जो इंद्रियों को कंट्रोल करें और काम देव को भी पराजित कर दें उनका नाम है अच्युत क्या नाम है अच्युत क्या नाम है बोल के बताओ अच्पिछ क्या थे रही हो अच्पिछ अच्युट अच्युप नहीं अच्युटम आपने सुना होगा ना अच्युटम केशवं कृष्ण दामोदे अब इसमें दामोदर भगवान का नाम क्या है यह दामोदर नाम कपड़ा जब मैया यशुदा ने भगवान को उखल से बांधा तो भगवान का नाम पड़ गया दामोदर तो आपने सुना अच्युटम केशवं केशवं मतलब जिनके केश बहुत सुन्दर केश मतलब बाल केशव जिनके बाल बहुत सुन्दर है इसलिए उनका नाम केशव पड़ा और केशी नाम के राक्षव को मारने से भी उनका नाम केशव पड़ा केसी घाठ ना ब्रंदावन में यमना जी में वो केसी नाम के राक्षास को वहीं मारा चाए इसलिए नाम पड़ा केसी घाठ तो वच्युतम केशवम कृष्ण दामो देरम राम नारायनम दिखो राम नारायनम जाने की वल्लभम तो यहाँ पर राम नारायनम तो यहाँ पूरी लायन में नारायन सब्द जो आया वो दौनों के लिए आया है कृष्ण नारायनम राम नारायनम समझ में आरी है ना बात तो आपको कोई पूछे कि भगवान के नाम बताओ तुरंत यह वाला सुनाओ अच्युतं केशिवं कृष्ण दामोदेरं राम नारायनं जाने की वल्लभं साथ नाम हो गए आप कोई और पूँछ है तो फिर सुनाओ स्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी थे ना थे नारायन वासुदे यह हो गहाँ थे नाच में आगे जगम नाची वत्रिम द्वारी का नाच आगता डि़ाए तो यह 6 यहाँ और साथ वहाँ लो इतने में आपको बहुत सारे नाम याद हो जाएंगे और याद है ओल्रेडी वह आपको याद आ नि रहाँ अ पेट में था निकलनी रहा थे ना अच्चुप तो भगवान के नाम बहुत थे देखो यहां भी आया नारा स्री क्रिष्ण गोविंद हरे मुदारी थे नाथे देखो नाराण आया ना बिना नाराण के क्या है अर्थात क्रिष्ण और नाराण में कोई भेद बारवार एक ही बात हम इसलिए बताते हैं क्योंकि बहुत लोगों को भेद लगता है बहुत लोग अंतर मानते हैं इसलिए हम आपको सबको बताते रहते हैं कि आपसे कोई किसे समझा दो कि भाई तुन मूर के अब क्या बताएं तिरे से जो राम है वही कृष्ण रामकृष्ण दो एक हैं अंतर नहीं निमेस इनके नयन गंभीर हैं उनके चपल विसे अब बताओ किसके नैनों में गंभीरता है और किसकी आखों में चंचलता है उत्तर दो चंचल कौन है राम जी चंचल है तो क्या है राम जी क्या है राम विल्कुल शांत गंभीर और भगवान कृष्ण चंचल आपके पती चंचल है के गंभीर है तो आपके पती यदि चंचल है तो उन्हें क्रिश्ण की रूप में देखा करो और गंभीर है तो राम की रूप में देखा करो पती मैं भी भगवत बुद्धी रखना चाहिए पती परमेश्वर है